आओ कसम उठाए करना हर प्रारां आओ कदम बढ़ाए करना हर प्रारां आओ पढ़े पढ़ाए करना हर प्रारां घ्यान की जोत जलाए करना हर प्रारां दावं में घ्यान पसारेंगे धरते पे सूर उतारेंगे आओ आए या तलफान इम्मत ना हारेंगे आओ पढ़े पढ़ाए करना हर प्रारां ग्यान की जोत जलाए करना हर प्रारां आओ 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 इसकी में कई गड़बड हो सकती है क्या वैसे भी हमारी बस्ती में सब शरीफ लोग रहते है सो तो आप ठीक कह रहा है अद्दक जी लेकिन माजरा क्या है चेरा खूब चमक रहा है अरे चेरा इस उमर में क्या खाक चमकेगा फिर भी वो क्या कही है हां कुस तो है जिसकी पर्दादारी है फज्जू सही कह रहा है अद्दक जी कुछ तो है जिसकी पैरेदारी है पैरेद अंधैक कि नो कलने ऐख वह अपनी बस्ति में पानी की टेंकिने उन्हों तनकी चेए सही वैसे अध्यक जी इस उमर में नोटंकी देखके तुम्हारा क्या होना है हाँ और अगर हमारे इतना ही ख्यालता तो परदे पे कोई फसकलास फिल्म लगवा देते बच्ची और भूलो सब की तफरी हो जाती दुनिया कहीं कहीं पहुंच जाए पर तुम वहीं के वहीं रहोगे मतलब यह कि नोटंकी तीम भी तुम लोगों के मनोरंजन के लिए बुलवाई है अरे फिल्म तो तुम हर रोज ही देखते हो कभी कोई अच्छी चीज भी देख लिया करो इसमें जीते जागते लोग तुम्हारे सामने नाटक करेंगे इससे ज्यादा अच्छी चीज और क्या हुआ है तो इसका मतला नोटंकी में कोई अच्छी चीज भी देखने को मिलेगी अब ज्यादा बाल की खाल ना निकाल मैं जो कह रहा हूं उसे ध्यान से सुन आज से हम बस्ती में नोटंकी आ रही है बखत पर पहुंच जाना तुम भी सुन ले लकी वैसे भी अपनी बस्ती में रोज है किसी ने किसी के घरवन नोटंकी हो वह है आज बाहर वालों की ग्रीष महटे के पसंद सा फूसींगी निकालेकर जाओंगी अगर तुमने मेरे माब़र की कमाई का सामान वापस नहीं किया ना यहां से रती भर में नहीं ही लोंगी यहीं तो मारी चात्वी पर मूंग दा लोंगे मूंग हे भगवान हमने तेरा क्या विगाड़ा था जो ऐसी चुडायल जैसी भू हमारे पल्ले बांदी इससे तो अच्छा होता मेरा पेटा कवारा ही रह जाता हे भगवान मैंने तेरा क्या विगाड़ा था जो इन जैसे लोगों के खूटे से बांदिया इनके घर भेजने तो तो बच जाती सारी जिंदीकी तेरा नाम लेकर जबती रहती है अहां देखा है बड़ा नाम जबती है अरे कितनी बार तुझे कहा के चल बाबा पटाका राम के पास वो सब के बिगडे काम समार देते हैं एक बच्चे को तरस्ती है उनके पास चल छे शे बच्चों से आगन गुंजेगा है तुम्हारी तरह अनपर नहीं हो जो किसी भी पटाख राम बम राम या गन राम के पास चली जाओ तब ही तो जहरा देखा है उस पर फटकार बरस्ती है जैसे कुछ सड़ा हुआ अम्रूद हो अपनी आपको देखा है बासी बैंगन से कम नहीं लगती हो हां जब प्रकटी मुर्गे क्या कहां अरे वही सांस वहो क्या वेंगन कि बाते हो रही है आने नमस्कार अध्यक fajs जी नमस्कार अरे घूंगत तो काढ्त सर जैसे है अई व्मीन संथ मत अङर्व द treasureенного स्र चलस्ताउ लुट लुटे में नो टंकी बलवाई आपके मनोरंजन के लिए हो सके तो जरूर आना आ और चैन्हां जरूर आएंगे अच्छा अब मैं चलता हूं शाम को मिलेंगे नो टंकी में जाए नमस्कार नमस्कार तुम जाओ अपने पटा खराम के पास मैं तो चली ना टंकी देखने मैं तो चली ना टंकी देखने मैं तो चली ना टंकी देखने मैं तो यहां क्या चा कर रहा है, वहां जा के नाचना मुझे तो पिछने साथ क्या है कांपिटीशन में प्राइस में मिला था, डांथ? तांस कांपिटेशन हाँ वही वही इनाम तो मिला था अंटी लगिन वो क्या है ला आपके ले नाचने में तरह मावे है तुम किसके साथ नाचेगा पितू मैं आपको साथ नाचूंगा जै वुआ कहीं का मुझ पुडिया के साथ नाचेगा वहां जाके नाचेगा हाँ कीब साथ नाचि कीब साथ साथ नाचेगा जो में थैथ इनाचाओ नाचेगा अड़े चलाजा चलाजा शर्मा काय को रहा है इन बरतों बस्ती में नास्ता घूमता आहां जाना जाओ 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 नास्ता जाओ प्रारम नौटन की टीम आप ही की बस्ती में आप सब लोगों का जोरदा स्वागत करती है हमें विश्वास है कि हमारे और आपके चहेते कलाकार फज्जू और टीटू द्वारा किया गया डांस आप सब लोगों को पसंद आया होगा तो भई उन दोनों के लिए जोरदार तालिया है तो इस दान्स कारे करम के बाद हम आपके सामने एक नाटक पेश करेंगे ये नाटक एक सची घटना पर आधारित है या यूँ कहिए कि ये घरगर की कहानी है अगर आप लोग इस नाटक से कुछ हासिल कर सके कुछ सीख सके तो हम ये समझेंगे कि हम अपने प्रयास में सफर रहे अब आज की नारी की ही बात ले लीजे आज नारी ने जो मान और प्रतिश्शा हासिल की है उस पर कोई भी पुरुष फखर कर सकता है हमारे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि नर हो या नारी अगर उसमें होसला है अगर वो इरादा कर ले तो कुछ भी हासिल किया जा सकता है पार कर ले समुंदर जाए पहाड़ों पर चड़ कर ले इंसा जरा सा इरादा अगर पहुत अच्छा तो इसी किता शुरू करते हैं आज का नाटक सुनो भाईया सुनो अरे सुनो भाईया सुनो दीवानी मस्तानी दीवानी मस्तानी बुढ़ापा किसी का किसी की है जवानी अरे बुढ़ापा किसी का किसी की है जवानी एक उतिसास एक बहुरानी यही तो है घर घर की कहानी एक ता उसका लरका अरे नाम था जिसका राजा परही लिखी को भ्या कर लाया बजा घर में पाजा अरे पढ़ी लिखी को फ्या कर लाया बजा घर में बाजा एक दिन राजा रानी से बोला बंद अकल का ताला खोला सुन ले मेरी प्यारी रानी तू ही तो मेरी जिंदगानी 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 राणी आज तू मुझे सच मुझे की राणी लग रही है ह systém कल कह रहा है तो मझे राणी नहीं पुरानी लग रहे हो मिस्टेक हो गई थी चमडे दिटांग हैं गी गहीश हो गई यो फूझ यूझ यूई टूंगां फूझा पूघ रूओ ऊटूरे पूझा मुझा उतूर पूटूरे ऊचनल अबता एफ इए टी यू रई आपीचर थो ना फटीचर का फटीचर हो तम है इसे बात कर रहा रानी और है पता के अन ओ-डबलू-एव्ह डीजी इजए सारी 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 अच्छ हे पता पी यूटी पी यूटी कि बटक पी यूटी पट्व बगवान मुझे अंपरपजी से छुठकाराट काब मिलेगा माप अपने क्या किया मेरे सपनों का गला घूर्णिया क्या क्या सप्ते देखे थे मैने अपने पति को लेकर और मेरी किस्मत में था इन नमूना देख राणी बिवेर अफ डाक्स समझी बहुत देंगर साद में हूं और मुझे अंजर आ गया ना एंजर नहीं एंगर एंगर देख मैं एंजर देप गालकार रहां सी समझी और मेरा एंगर तो एंजर से भी जाता हैगा अच्छा कर लेग इसे तो मैं कुमारी अच्छी थी और मैं भी बैगलार अच्छा सेया पती से उसकी बनी नहीं और पती से उसकी बनी नहीं और सास से उसकी जमी नहीं जब देखो राणी सास तो बात बात पर हरका दी सास जो भी बात बताती वो रानी कभी समझ ना पाती चल रही थी बीच में दो नोकें की चातानी और यही तो है घर घर की कहानी भारत सरकार ने लगबग 14.6 करोज शिक्षारतियों के लिए नए जगत की खिर्की खोल दी है आटों में ऐसी बात संपूर्ण साक्षरता अभ्यान लगबग 14.7 जिलों में चल रहा है और एक साक्षे चली आई इन्हें साक्षे बनाने में समाज के सभी वर्गों के एक दशंबर दो करोर से भी अधे क्लैम सेवी को ने बदद की है जिनने चाथ और घेनिया भी शामिल है तान शरके होड लटा के आँख से को सजाए नहीं देता कले गाय से बूझ रही थी और भाई सब टाइम क्या हुआ है और मचाएंगी तबाही अरे तो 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 मेरी उमर तक भी नहीं पहुचेगी तब तक तो नरक से दाट जाएगी नरक मजाक उड़ाती है ये अच्छी बात नहीं है तो क्या ये अच्छी बात है कि जब भी मैं पढ़ने बैठती हूँ आँ बस्ती के सारी बड़ी बुड़ियों को इखटा करके कप्पे हाथ ना शुरू कर देती हो शीला के अपर फूद का साया है कमला इस पर एक साथ ती तीन बच्चों का जनम देगी यहीं सा बोलती रहती है आप हाँ और तू भी तो मेरे पूजा के समय टीवी कोल कर बैठ जाती है नस पीटी और तो और क्या करूँ आप इतो दिन में 12-12 गंटे पूजा करने बैठ जाती है अरे भगवान पर इतना ही विश्वास है तो उनके पास क्यों नहीं चली जाती अरे मैं तो बगवान में ध्यान लगाती हूँ और तू क्या करती है बस पढ़ती रहती है पढ़ना लिखना चोड़के दो-चार घंटे बगवान की पूजा करेगी न तो दीन भी सुद्रेगा और दुनिया भी जमाना आ से पाँ पहँ है और आप अभी तक बाबाओ के ठकोस्तों को पानी में घोल-गूल कर पी रही है अरे मूँ भात कहींगी, बाबा संतों का मजाकुर आती है, उनके शाप से बच कलमुई, उनके शाप से बच, दो चार बू तो तेरे सर पे छोड़ दिये न, तो सारे महले में बाल खोड़ के नाचती फिरेगी, मैं तो क्या की हूँ, तू मेरे साथ किसी दिन कुमली वाले ब बाबा के पास चल, वो तेरी गोध हरी कर देंगे, बार बार करेंगे, माजी, कोई बाबा किसी की गोध हरी नहीं कर सकता, वो तो आप जैसे लोगों को बेव को बनाते हैं, आप जैसे अलबढ़ों को, हाँ, चुपकर, बिलको नहीं बोलना, हाँ, ऐसे बाबा लोगों के बारे में शाब्द बोले ना तो मैं तेरा जोटा खीच रूँगी समझी हां से पापर तो ठाय नहीं जाता खीचेंगी जोटा बताओ बाबा के चलते बहु के जोटे खीचेंगे ए कौमली वाले बाबा मुझे कुछ ऐसा मंतर दे कि इस काना में गमांड तोड़ सकूँ इस तरह सास बहु में होती रुफतकरार और जिस कारण दोनों रहती दिन भर बेकरार सबक सिखाने की दूपो सास ने एक दिन ठानी और यहीं तो है घर घर की कहानी तुम्हारी तरह कटखनी सास है तो बाहु भी तो तेड़े जैसी है आफ़त की फुढिया जंतर मंतर कली के लंतर क्वाला हाथी प्यासी बुढ़िया भूम बर्चु तु हमारी शर्ण में कैसे आई बाबा मेरी पाहू मुझे पौत तंग करती है मुझे अनपढ़कोने का ताना देती है उसका कुछी लाज करो मैं कुछ भी करने को त्यार हूं आप जो का होगे करू भूंगी और बाबा वो आपको भी थोंगी कि थिन वो हमें ठोग गवी कहती है वह मूर्ज हमारी ताकत को नहीं जांती थे पड़े लिखे सब वक्वास करते हैं वो नहीं जानते कि हम क्या नहीं कर सकते आले हम तो इंसान को बक्रा मना सकते हैं और बक्रे को गॉआ काए why महाराज आप दो धानिय हो आप दानिय हो महाराज आप दो चामतकारी हो ओ जंतर मंतर कली किलंतर भीम पलासी काला हाथी प्यासी बुढिया अगडम बगडा माई तुमारी बहु तुमारे रास्ते से अपने आप हट जाएगी तुम हमारी बात को जरा ध्यान से सुनो बाबा ने क्या कहा सास से नहीं कोई ये जानता देखे भी सच कोई निसा सच नहीं है मानता करता है अपनी मन मानी यहीं तो है घर घर की कहानी इसको साबक सखाती हो कुमली वाले बाबा को नहीं मानती पढ़ना लिखना सब पूल जाएगी किते रख है अब माज जाएगा इसकी सब हेकड़ी निकल जाएगी माजी मैं प्रौशिक्षा केंद्र गई थी आपके लिए वहां बात करके आई हूँ अब आप अहां जाना शुरू कर दीजे पस बाहू मुझे तेरी यही बात पसंद नहीं है तू बैठ में चाए बना कर लाती हूँ तेरे लिए ये नीम के पेट से आज आम का रस कैसे टपक रहा है बाहू तू तू मुझे ऐसे ही पूरा सामझती है तू बैठ ना में चाए बना कर लाती हूँ अच्छा तो ये बात है माई तु ठीक समय पाराई अब तुमारी समस्या का समाधान निकट है मैं अपनी बहु किस सारे जेवर लाई हूँ तुने बहुत अच्छा किया अब देखना माई हम किस तरह इसमें अपने जादू की विभूत मिलाते हैं और उसके बाद तुमारी बहु इसे पहनते ही उसका सब अहंकार बस्म हो जाएगा और वो तुमारे आगे पीछे बक्री की तरह मैं मैं करती फिलेगी अब तुम बताओ उसे बक्री बनाओं या बिल्ली जो चाओ मराज ठीक है आँखें बंद करो अगर तुने अपनी आखें खोल दी तो तुम भी बस्म हो जाओगी बोलो जै महाकाल जै महाकाल जै महाकाल अब देखो तुमारी पडिलिखी बहु का ratings होता है जंतरम बंद कान्द आखाराण अब तुम अपनी आखें खोलो जै महाकाल लो अब देखो तुमारी पड़ी लिखी बहु का क्या हाल होता है उठाओ इसे और ले जाओ आप ताहने हो महराज जै महाकाल अब आप जाओ माई हमारी तुपस्या का समय हो चुका है जै महाकाल इस तरह सास ने बहू को मरवाने की ठानी अरे सच है भाईया ये है कल्युक सत्युकी तो हुई बात पुरानी माजी अरे माजी माजी देखिये ना गजब हो गया किसीने मेरे सारे जैवर असनी निकाल के नखले डाल दिये है अरे चुडैल होश की दुआ खा माजी मैं बिल्कुल ठीक कह रही हूँ किसीने मेरे सारे जैवर बदल दिये है कहीं आपने तो नहीं दे दिये किसी को अरे तू पागल होगी क्या मैं क्या करूगी ते जेवर लेकर राखी बहन अच्छा हुआ तुम घर पारी मिल गई अरे बेटी तू इतने उदास क्यों है क्या हुआ तेखिये ना उंटी किसी ने मेंने सारे असे जेवर निकाल के नकली डाल दिये है हाई राम कहीं तू भी तो उस कोमली वाले बाबा के पास नहीं चली गई क्या हाँ बहन सुना है बहुत बड़ा ठग था ठग पुलीस पकड़ कर ले गए उसे और तो के असली जेवर लेता और उनकी जगह पर चोरी छुपे नकली जेवर रख देता मा जी आप भी तो उस कोमली वाले बाबा के भक्त हैं ए बहन कहीं तू भी तो अपने जेवर नहीं दे आई उसे मैं तो मैंने तो हाँ हाँ बोल बोल मुझसे गलती मैंने तो राखी अब खबराने लगी नहिने में शर्माने लगी सहेली को भी बुलिवाया सारा किस्सा उसे बताया पूछी कोई तरकीब सयानी यही तो है घर घर की कहानी यही तो है घर घर की कहानी देख भे जो कुछ हुआ ये सब तेरी ही नासमझी का नतीजा है और तू है कि बेकार में अपनी ही बहु को डाटती रहती है बेहन पहले मैं भी अपनी बहु के बारे में यही सोचती थी लेकिन जब से प्रौड शिक्षा केंदर में जाना शुरू किया वहाँ पढ़ाई की तब से मेरी सारी मुश्किले हलो गई है पता है अब तो मेरे घर वाले मेरी हर बात मानने भी लगे है अब तो मैं खुद भी कमाती हूँ मेरे घर में तो अब बस खुशिया ही खुशिया है हाँ देख बहें, अगर तू भी अपनी बहु के साथ बराबरी करना चाहती है न, तो प्रोड शिक्षा केंदर में जाकर पढ़ाई कर पढ़ाई फिर देखना, तेरी बहु, तेरी हर बात कैसे मानती है अच्छा बहन, अब मैं चलती हूँ, वो मेरी जो बहु है न, काम से आने वाली होगी उसके लिए खाना वाना भी तो बनाना है, अच्छा बहन, राम राम, खयाल रखियो अपना छोड़ा सबने साथ रह गई राखी निपट अकेली, अब तो सिर्फ तनहाई थी उसकी एक सहेली मन परहने को तैयार हुआ, प्रोर शिक्षा केंद्र में जाने को ठाने लिया जीवन में यहीं एक की, उसने भुद्धी मानी, यहीं तो है घरखनती कहानी परहू, मुझे माफ कर दे, मेरी वज़ा से तेरे सारे जेवर चले गए नहीं माजी, मेरा एक भी जेवर नहीं गया है, मैंने वो डिबबा ही बदल दिया था माफी तो मुझे मागनी चाहिए आपसे, मैंने आपके साथ बहुत बुरा भ्यवार किया है लेकिन यह सब एक नाटक था, ताकि आप पर लिख सके और अब आपको यह जानकर बहुत खुशी होगी, कि आपका बेटा राजा भी पर लिख चुका है माजी, इसके नेचर ने मेरा फ्यूचर बदल दिया, इसने पढ़ा के मुझे एक काहिल इंसान बना दिया अब मैं अपने प्यारों पे खड़ा हो सकता हूँ माजी, यह शिक्षा ही तो है जो परिवार को एक डोर से बांधे रखती है अब मैं भी गर से कह सकती हूँ कि मेरी सासी पड़ी लिखी है मुझे तुम परनाज है, बहू, I am proud of you तो यह थी घर-घर की कहानी, अगर आप लोगों को पसंद आई हो, तो जोड़दार तालिया बहू, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हे बहुत दुख दिये है नहीं माजी, माफी तो मुझे आपसे मागनी चाहिए, जो मैं आपसे कभी भी अच्छे से पेश नहीं आई बेटी, जो हुआ सो हुआ, उसे भूल जाओ, मेरी तुझ जैसे आँखे खुल गए है, मुझे एहसास हो गया है कि अगर मैं पढ़ी लिखी होती, तो तुम्हार साथ ऐसा बुरा वेफार कभी न करती और इससे बढ़कर क्या हो सकता है, कि हम आए थे अनपर लोगों के बीच, और विदा ले रहे हैं पढ़े लिखे लोगों से कितनी है, और जब आप लोग कहेंगे कि हाँ, ऐसा ही होगा, तो हम समझेंगे कि वो वक्त आ गया जब हमें आपसे विदा लेनी चाहिए, ऐसा ही होगा, नमस्कार और धन्यवाद आपके सहयोग के लिए, और उस प्यार मोहबत के लिए जो आपने हमें दिया झोपने हमें आपसे लिए करते कि लिए आपके सहयोग के लिए लोग कि मैंगे किसे सही हो गया जब हमें आपसे लिए, और ऑने हमें आपसे लेगा, वत्वह सही कि दो आपसे लिए है